सुनाओ एनएचपीसी लिमिटेड। अब देखिए अट्ठानवे रुपए पर क्लोजिंग हुई है और कल है Q4 की डेट और Q4 के नंबर्स हम देखने वाले हैं हिस्टोरिकल डेटा से कि कैसे आ सकते हैं। इसके साथ साथ dividend कितना मिलेगा ये आपका पूछना होगा। तो क्या dividend देती है? बिल्कुल, dividend का रिकॉर्ड इस कंपनी का बहुत अच्छा है, लेकिन क्या आपको dividend मिलने वाला है और कितना मिल सकता है ये देखने वाले हैं। तो देखिए पावर फाइनेंसिंग कंपनियों के नंबर बहुत अच्छे हैं, जैसे कि आरईसी लिमिटेड, जैसे कि पीएफसी, बहुत अच्छे नंबर्स। आज आप देख रहे होंगे 9% की तेजी आपको पीएफसी के अंदर देखने को मिली है। और इसके साथ साथ और आगे बढ़कर देखें, लेकिन जो पावर कंपनी है जैसे कि टाटा पावर, ये कंपनियों के प्रदर्शन कैसे रहे Q4 के, तो Q4 के ज़्यादा ही अच्छे प्रदर्शन नहीं रहा है। ऐसे में एक्सपेक्ट आप यही करिएगा NHPC के साथ भी कि कोई बेहतरीन आपके सामने नंबर शायद आपके सामने ना आए, क्योंकि थोड़ा सा सीजनलिटी का इंपैक्ट भी रहता है। Q1 जो अभी आपका जून में आएगा, बहुत पॉसिबिलिटी है कि ये रिकॉर्ड स्तर का निकल कर आए NHPC का और बाकी पावर कंपनी को। जिस तरीके से आप देख रहे हैं गर्मी की गर्मी है, उस तरीके से डिमांड आप देखिएगा तो Q4, Q4 नहीं बल्कि Q1 की जो नंबर्स हैं वो आपके कहीं ना कहीं बहुत ही बेहतरीन दिखने वाले हैं पावर कंपनियों के। टाटा पावर के भी खराब नंबर आए थे, लेकिन टाटा पावर में कोई बड़ा इंपैक्ट पड़ा नहीं। तो NHPC में अगर आप देखें तो क्या लोग ये जानते नहीं होंगे? बिल्कुल जानते होंगे, लेकिन नंबर्स कैसे आएंगे ये मैं आपको दिखाता हूँ। दो साल का पैटर्न बना हुआ है, वही शायद कहीं ना कहीं ये भी रिपीट होता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो 120 का हाई है और ज़्यादातर स्टॉक जो है वो ऑल टाइम हाई पहुंचने लगे। इवन मिड कैप अगर आप उठा के देखें, मिड कैप इंडेक्स अगर आप उठा के देखोगे तो वो ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया। आज निफ्टी में आज जो तेज़ी आपको देखने को मिल रही है ना, वो सिर्फ और सिर्फ यही समझने वाली थी कि मिड कैप हाई पर है, स्मॉल कैप हाई की तरफ है, बट निफ्टी पीछे क्यों है? तो ये एक सोचने वाली बात थी। तो जो गिरावट मिल रही थी वो सिर्फ और सिर्फ एक अपॉर्चुनिटी बनती चली जा रही थी। That's why यहाँ पर देखिए सारे के सारे जो अपने जो इंडिसेस हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे में कोई लगता नहीं है कि NHPC के अंदर अभी हाल फिलहाल में कोई बड़ा डेंट पड़ेगा। अब सीधे नंबर देखते हैं तो नंबर कैसे आ सकते हैं। देखिए दो साल का पैटर्न 2021 से अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा। और यहाँ पर आपका 2021-2022 मार्च सेल्स आपका यहाँ पर जो है 2021 में ठीक है, बट मार्च में आपको देखने को मिलेगा कि दिसंबर की कंपैरिजन आपको सेम ही देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर आप उससे और आगे बढ़कर देखें, आप कहेंगे कि कोविड का टाइम था, तो कोविड का टाइम वो 2020 वाला, 2021 में थोड़ी, ठीक है। तो 2022 का अगर आप देखेंगे तो 2022 दिसंबर 2022 पच्चीस सौ एट्टी फाइव करोड़ के अराउंड यहाँ पर जो है सेल्स है। और मार्च 2023 में ये आपका सेल्स जो है वो क्वार्टर दर क्वार्टर जो है वो कमी हुई है। सो that यही पैटर्न जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर नज़र आता है। दिसंबर के कंपैरिजन मार्च में जो है वो शायद आपको जो है सेल्स से कम यानी कि डाउन देखने को मिले, यानी कि कल जो नंबर्स आएंगे वो पॉसिबल है कि क्वार्टर दर क्वार्टर जो पैटर्न अभी दो साल से चल रहा है वही कहीं ना कहीं रिपीट होता नज़र आए because of seasonality.
अब यहाँ पर जो है आप देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी सेम वैसे ही रहेगा। ऑपरेटिंग मार्जिन देखते हैं कि कैसे निकल कर आते हैं, तो बहुत सारी बातें जो कि देखनी होगी, बट पैटर्न कहीं ना कहीं अगर यही निकल कर आया तो आप ये समझिएगा कि मार्केट इसके बारे में पहले से ही जानता है, तो मार्केट कोई बहुत बड़ा रिएक्ट करेगा नहीं, इस बात को आप समझिए। और सीजनलिटी के बारे में कौन नहीं जानता, तो वो चीज़ यहाँ पर जो है इम्पेक्ट करेगी, तो मार्केट कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट देखने वाले होंगे जो आने वाला क्यू वन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अभी तो जैसे तैसे nhpc का स्टॉक संभाल लेगा, और देखने हैं कि भैया प्रॉफिटेबिलिटी कैसी रहती है, तो टैक्सेशन की वजह से क्या रहता है भाई, देखते हैं यहाँ पर। बट अगर आप देखें तो क्या nhpc का स्टॉक उसके बाद अच्छा परफॉर्म कर पाएगा, ये थोड़ा सा डाउट वाली बात है। ये डाउट वाली बात इसीलिए क्योंकि यहाँ पर जो है अगर आप देखें दिसंबर का जो क्वार्टर है वो बहुत ही हल्का पड़ गया था अपने सामने, राइट। क्यू थ्री जो आया था वो काफ़ी हल्का पड़ गया था। अब देखते हैं यहाँ पर, और अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखेंगे तो दिसंबर का जो क्वार्टर है वो अच्छा खासा निकला ही नहीं इस बार का, ये एक सबसे बड़ी बात थी। तो वो मार्च वाला देखना है, और पता चला कि मार्च वाला बेहतर हो गया इस बार, ठीक है, पैटर्न टूट गया ये दो साल वाला, तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन अगर टूट गया तब तो आपको यहाँ पर जो है कहीं ना कहीं ऑल टाइम हाई की तरफ जाते हुए ये स्टॉक तुरंत ही देखने को मिल जाएगा कल की डेट में। एक सौ बीस रुपये कोई बहुत बड़ा बात नहीं है, हम सौ रुपये पर स्टैंड कर रहे हैं, एक सौ बीस की तरफ मुड़ने में टाइम ही कितना लगेगा। तो अगर ये मार्च का क्वार्टर, ये दो साल का पैटर्न अगर ब्रीच हो गया, ये मार्च के नंबर अगर अच्छे आ गए तो, तो फिर तो ये स्टॉक तो हायर साइड गया। फिर जो बाकी हमें पी एस यूज में देखने को मिल रहा है वही कहीं ना कहीं nhpc में हमें बहुत बड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। अब dividend की बात करते हैं तो dividend कैसा आ सकता है, dividend मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो भैया इसमें भी पैटर्न ही आपका चल रहा है। दो हज़ार बाईस में अगर आप देखेंगे तो कंपनी जो है वो फरवरी दो हज़ार बाईस यानी कि इंटरिम dividend देती है और फिर देती है अगस्त में फाइनल dividend, ठीक है, एक रुपये इकतीस पैसे और पचास पैसे, यानी कि लमसम लमसम आपका दो रुपये के आसपास एक साल में dividend देने का काम करती है कंपनी। दो हज़ार तेईस में भी अगर आप देखें तो फरवरी में ही यहाँ पर जो है dividend दिया है और अगस्त में भी यहाँ पर जो है dividend दिया है, और वो कुल मिलाकर एक रुपये पचासी पैसे का dividend है। इस बार आपको जो है फरवरी में dividend मिला था लमसम लमसम एक रुपये चालीस पैसे का dividend, इंटरिम dividend है। और आपका अभी जो पैटर्न जो चल रहा है उस हिसाब से आपका अगस्त में यहाँ पर dividend आना चाहिए, और मोटा dividend इस बार दिया, लेकिन अगर वो दो रुपये के भीतर ही भीतर देना है तो आपको अगस्त में चालीस पैसे पैंतालीस पैसे का और dividend मिल सकता है। अदरवाइज इस बार का जो इंटरिम dividend था वो अच्छा खासा आपको देखने को मिला है। अच्छा, ये ऐसा नहीं है कि अगस्त में भी, आप अगस्त में वैसे तो फरवरी का जो dividend है वही सबसे बड़ा देते हैं, अगर आप देखें पैटर्न के हिसाब से तो फरवरी में अच्छा खासा देते हैं, अगस्त में कम देते हैं, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो आपको अगस्त में मिलने के नाइन्टी परसेंट चांसेस हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस है, जो पहले के दौरान हो रहा है वही शायद आपको अभी भी होता हुआ दिखे। इस बार कोई आपको dividend आता हुआ ना दिखे। तो N H P C and last M S C I ने शामिल कर लिया है, ये आपको पता ही होगा। और यहाँ पर जो है फ्लोज आने हैं, तो ये इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
इस बार यहाँ पर देखते हैं। और एक और बात, यहाँ पर कल आपका फ्राइडे है, ठीक है, कल आपका फ्राइडे है, सैटरडे को मार्केट ओपन है। इस बार सैटरडे को, जहाँ तक है मुझे याद है, सैटरडे को मार्केट ओपन है बिकॉज ऑफ जो पता नहीं क्या है यहाँ पर जो है रिकवरी वाला वो मैटर, तो वो सारी चीज़ें। तो सैटरडे को मार्केट ओपन, तो आपको NHPC कहीं ना कहीं सैटरडे को रिएक्ट करता हुआ दिखेगा। अगर कल मार्केट आवर में अगर नंबर्स नहीं आते हैं तो सैटरडे को यहाँ पर जो है रिएक्ट करता हुआ देखने को मिल सकता है, ये ध्यान रखिएगा। फिलहाल आप देखें तो क्या है NHPC में, तो यहाँ पर एक थोड़ा सा देखेंगे तो पैटर्न जैसा चल रहा है, और अगर ये पैटर्न अगर NHPC ने पकड़ लिया है तब तो ये फिर यहाँ पर जो है ना बाकी कुछ स्टॉक्स अगर आप देखेंगे, जैसे कि बहुत सारे स्टॉक्स हैं, सुजलॉन है जिसने पैटर्न पकड़ा था यहाँ पर 16 या 15 रुपए से, वो 40 42 54 रुपये हो गया था, अब बावन रुपये हो गया था, तो वो उस पैटर्न के हिसाब से हुआ। साउथ बैंक, बहुत सारे बहुत सारे मल्टी बैगर स्टॉक हैं जो ट्रेंड लाइन को पकड़ कर चले और यहाँ पर मल्टी बैगर बन गए। अगर ऐसा ही NHPC के अंदर भी है तब तो यहाँ पर जो है NHPC और हायर साइड, यानी कि ऑल टाइम हाई कोई दूर की बात नहीं, सिर्फ 20% ही आप दूर रह गए हैं, 20% कोई दूरी नहीं है, उसको ईजिली यहाँ पर जो है हासिल किया जा सकता है, तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट ये कल के Q4 के नंबर जो हैं वो बताएंगे कि कितना आसान है और कितना कठिन है, तो कल के नंबर्स पर ध्यान दीजिएगा। नंबर्स ऑलरेडी यहाँ पर बता दिया और कहीं ना कहीं मार्केट इस बात को जानता भी है, लेकिन अगर नंबर ने सरप्राइज कर दिया तब तो आपको डेफिनेटली आपको 2-4 दिनों में तो यही समझिए नेक्स्ट वीक तो कहीं ना कहीं आपको जो है ऑल टाइम हाई पर ये स्टॉक शायद देखने को मिल जाए। बस ये अंतर है कि अगर सरप्राइज कर दिया तो आपको देखने को मिल जाए, तो इस हिसाब से चलिएगा। फिलहाल नई तेजी कब होगी? सबसे बड़ी तेजी तभी होगी भैया जब ये 120 रुपये का आंकड़ा क्रॉस हो जाए। किसी भी स्टॉक में अगर आप देख लीजिएगा, अगर 52 वीक हाई या ऑल टाइम हाई क्रॉस होते हैं आपका, तो अनुमत 10 से 20% की तेजी देखने को मिल जाती है एक्स्ट्रा। तो वो NHPC आप लेकर चल सकते हैं। अगर ये 120 का लेवल टूटता है तब कहीं ना कहीं आपको जो है 132, 135 ये लेवल्स आपको देखने को मिलेंगे। और अगर ये इलेक्शन का यहाँ पर जो है कुछ इम्पैक्ट और पड़ गया तब तो यहाँ पर जो है एक टाइम के लिए तो हायर साइड, बट फिर भी बेच कर निकल आना अगर ज़्यादा वैल्यूएशन बढ़ जाए और रिटर्न मिल रहा हो, बिकॉज ये तो कुछ दिन की बात ही रहती है, कुछ दिन ये प्ले किया जा रहा है उसके बाद पैसा निकालेंगे ही लोग, तो वो बात है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। dividend तो शायद इस बार बिल्कुल भी है ही नहीं, आपका अगस्त में मिलेगा, लेकिन हाँ आपका जो नंबर्स है वो कहीं ना कहीं सरप्राइज कर सकते हैं, लेकिन उसके बहुत कम चांसेस हैं। अगर हिस्टोरिकल डेटा हुआ तो फिर मार्केट इस बात को जानता है, तो कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट शायद स्टॉक के ऊपर ना पड़ता हुआ नजर आए। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।